सावी सुकला का आप सभी मित्रों को साधर नमस्कार जैसा कि मैंने पहले तीन राशियों के बारे में आपको बताया अब हम लोग काड के माध्यम से चौथी राशी के बारे में पता करेंगे चौथी राशी कर्क राशी कर्क राशी बालो ये साल आपका उत्सा से भरपूर रहेगा और समाजिक तोर पे आपका यश्ट फैलेगा धन संपत्ती का योग बन रहा है वाहन और घर खरिदने का योग है पैत्रिक संपत्ती भी मिलेगी आपको लेकिन इस साल आपको किसी कानूनी समस्या का सामना करना पड़ सकता है पारिवानिक जीवन में छोटी मोटी नोगजोग लगी रहेगी और रिस्तों में तनाव भी आ सकते हैं बेवाईक जीवन में वाद विवाद हो सकता है आपको इससे बचना होगा पैसे खर्च दुने के मामले में आपको थोड़ी सी साउधानी बरतनी पड़ेगी प्रेम के मामले में ये साल आपके लिए बेहत खुबसूरत है आप एक दुसरे को समझेंगे और आपके रिस्तों में मजबूती आएगी कुवारों के लिए इस साल साधी का योग बन रहा है आपकी पर्द प्रदिष्ठा में ब्रद्धी होगी और कारशेतर में सम्मान मिलेगा सुख सुवधाय भी आपको भरपूर मिलेंगी मगर इसके लिए कुछ कठिन परिश्रम करना पड़ेगा परिवार में किसी की बिमारी की बज़े से आप परिशान रहेंगे और पैसे ज़्यादा खर्चा होने की संभावना है आपको संक्रामत रोख होने की संभावना है तो अपनी सेहत का ख्याल रखे और साधान रहे बिद्याती इस साल अच्छा प्रदर्शन करेंगे और सफलता अर्जित करेंगे इस साल आपको करने होंगे कुछ चुपा है जिस वज़े से आपको लाव मिलेगा सर्सो का तेल, काला कपड़ा और लोहा दान करें तो मैं यह कहना चाहूंगी कुल मिलाकर यह साल आपका अच्छा जाएगा और इसी सुब कामनाओं के साथ साभी सुखला का नमस्कार